राजधानी पटना के संदलपुर में रहने वाली priyangi mehta पहले ही प्रयास में टॉपर बन गई हैं। कल bpsc 68वीं का रिजल्ट आया है। ऐसे में घर का क्या माहौल है, हम पहले आपको ये दिखाने की कोशिश करते हैं। परिवार के लोग कितने खुश हैं, हम ये भी जानने की कोशिश करते हैं। और हम आप पहुँचे हैं, अ, प्रियांगी जी के घर के पास और ये तमाम जो महिलाएं हैं, आ, उसमें सबसे पहले हम उनकी माता जी से बात करते हैं। और ये, आ, ये खुशी का पल तो स्वाभाविक है कि मिठाई, अ, बटेगा ही और सभी के चेहरे पर जो वो खुशी है वो साफ तौर पर देख रही हैं, आ, देख रहे होंगे। और उनके शिवांगी जी की माता जी हमारे साथ हैं, हम इनसे बात कर लेते हैं। मैडम, अ, ये सफलता आपके लिए कितना महत्व रखता है?
बहुत अच्छा।
क्या सोचा था कि बिटिया रानी, अ, अफसर बन जाएगी?
हाँ, हमको यकीन था।
यकीन था।
हाँ, शुरू से पढ़ने में तेज थी, पढ़ने में ठीक थी, टॉपे आती थी क्लास में।
अच्छा,
हाँ।
वो यूपीएससी भी प्रीलिम्स निकाल चुकी है, तो क्या लग रहा है?
हाँ हाँ, वो भी निकाली है। इंटरव्यू है, हमको लगता है उसमें भी निकल जाएगी।
अच्छा मैडम, एक चीज़ पूछना चाहेंगे, बेटियों के लिए लोगों के मन में जो अवधारणाएं होती हैं, आपके घर में हम देख रहे हैं संख्या बल भी ज़्यादा है, उसको लेके।
हाँ, पांच बहन है। <laughs> पांच बहन है। ये बड़ी वाली दीदी हुई, पांच चारों बहन है।
देखिए, देख, देख, देख,
हम लोग बेटा बेटी में फर्क नहीं किए, बेटी को भी पढ़ाए, बेटा को भी पढ़ाए।
ये बड़ी वाली। हाँ।
आप मासी हैं?
हाँ, तो, तो हम भी बेटी को पढ़ाए, बेटी सबसे ये थी इंजीनियर है, सॉफ्टवेयर इंजीनियर है वो।
हाँ, मासी है। इसी के बेटी भी ये थी बने। हम्म।
अब ये भी नाम करे, सब बेटी लोग, सब बेटा सब दब जाता है, बेटी आगे निकल जाती है।
अच्छा, अरे वाह, ये तो बहुत मतलब ये एक अलग सा, क्योंकि बेटियों के लिए लोगों के मन में ये होता है कि
हाँ, हम लोग को नहीं धरना है, बेटा बेटी सब एक समान।
और उसके, उसके साथ साथ
हाँ
हाँ, हम लोग कर रहे हैं अपना।
मा, माता, माता, आ, आप ये बताइए, आ, वैसी लड़कियां जो पढ़ना चाहती हैं लेकिन नहीं पढ़ पाती हैं परिवार को लेकर के, परिवार के, आ, कह सकते हैं कि बेटी को इतना ज़्यादा ये प्रश्रय नहीं दिया जाता है, उन लोगों के लिए आप क्या संदेश देंगी?
हाँ हाँ हाँ। हम्म। हाँ। ना, हम तो करना चाहिए लड़की लोग को पढ़ाना चाहिए, बेटी लोग को। अच्छा, हाँ हाँ, सब सबको जैसे देना चाहिए।
बेटी बेटा सबको पढ़ाना चाहिए, सबको शिक्षा देना चाहिए।
अच्छा, आ, शुरू, शुरू से, अ, पढ़ाई लिखाई कैसे आप लोग, अ, म, ये चूँकि एक मैकेनिकल परिवार, सब कुछ इतना कुछ मैनेज करना कितना आसान था आपके लिए?
हम्म। नहीं, वैसे तो चल रहा था सब कुछ ठीक है, ठीक से पढ़ती थी।
पढ़ने में शुरू से बिना कोचिंग ट्यूशन के बिना किए कुछ भी नहीं किए कभी।
पढ़ने में शुरू से तेज थी। कोचिंग ट्यूशन कोचिंग भी नहीं की, कोचिंग सब अपने खुद पढ़ते रहती थी, पढ़ती थी।
सेल्फ हाँ सेल्फ से।
उसको तो पढ़ती थी तो बोलते थे कि नहीं पढ़ो, थोड़ा रेस्ट करो।
सब कुछ में तेज है, खाना भी अच्छा बनाएगी, सब चीज पूजा पाठ मतलब हर चीज करेगी, सबका मतलब ख्याल भी रखेगी, मतलब सबका मतलब अ,
और खाना भी पूजा पाठ
ध्यान भी रखती है,
ध्यान भी रखती है, सबका फीलिंग समझेगी, सब कुछ है।
अभी सेवन क्लास का मौसी से सबसे बात करेंगे।
मतलब बच्चा हम लोग का भी बच्चा है तो एकदम अच्छा से एकदम जहाँ डांटना होगा डांटेगी भी, सब कुछ मतलब अच्छा से करती है, कुछ लगता ही नहीं कि मतलब अथी है।
कर लेगी बच्चे को भी। हाँ। इंटरव्यू उस दिन हुआ जो
तो आके वो खाना बनाई, बोली हमको खाना बनाना ही है, तो कुकिंग की।
हम लोग बाहर खाए, वो बोली आके यहाँ खाना बनाएगा, हमको खुद से खुशी उसका रहता है ना अंदर से, तो अपने खाना
अब मतलब खाना बना के वो
खाना वाना बनाती है
बनाती है,
करती है,
अपना,
खुद से खाना
खाना बनाती है,
खुशी जाहिर
बनाती है।
खाना बनाना होता है उसको।
करती है अपना।
दोनों बहन कह रही थी कि दीदी काहे के लिए बना रही हो।
आजकल की लड़कियों में एक चीज़ ये भी रहता है कि हम पढ़ाई करते हैं तो खाना
नहीं, खाना बनाना सब कुछ
वो सब नहीं पूजा पाठ पढ़ाई।
तो देखिए सबका अपना अपना सोच होता है ना। कोई लड़की सब अपना अपना कुछ में रखती है।
उसको नहीं।
यानी कि पहले शुरू से ही बहुत अलग और जो आ,
हाँ हाँ।
हाँ।
उसको सब कुछ पसंद है घूमना
पूजा भी पाठ
पसंद करना
फिरना सब करेगी।
करना पेंटिंग बाहर रंगोली बनाई सब वही बनाई है।
मिलना जुलना फैमिली के साथ।
अच्छा।
सब रंगोली बनाई कुछ कुछ बनाते रहती है।
ऐसा नहीं
अच्छा आ,
हम्म मुँह भी तीनों बहन तीनों मिल जाएगी तो कुछ लोट कर लेके देखे।
मूवी भी सब मतलब डेली उसको मूवी भी देखना है डेली देखना है। सोना भी है दोपहर में उसको सोना है। मतलब ऐसा नहीं कि पढ़ाई मतलब दिन भर हम पढ़ाई करें वो नहीं है।
सोना भी है। नहीं है दिन में पढ़ाई नहीं मैंने यदि भी के खाना सोना पीना।
परिवार के संगे मतलब मिलजुल के रहे बात भी करे सब।
परिवार में अच्छा जैसे हम बहन।
अच्छा ये बताइए सबसे पहले जो पता चला होगा आप लोगों को कि बिटिया अफसर बन गई है वो फीलिंग्स कैसी रही?
हाँ। बहुत अच्छा लगा। पापा इनके पापा बोला
सब खूब लगा पूरा परिवार में पूरा
हम लोग हम लोग
पापा के पूरा
खानदान में देखिए कि एकदम खुशी ज़ाहिर है।
रात में ही आ गए सब।
ये लोग तो बारह बजे
पूरा खानदान
हम लोग
रात गए।
में।
सीतामढ़ी मतलब हम सीतामढ़ी मेरे ससुराल हुआ वहाँ से आए हैं।
हाँ। हाँ।
रात ही में सुने तो रात में ही मतलब लगा कब चले जाए रात में नींद नहीं आया सुबह में निकले
हम लोग हम लोग बारह बजे रात में आ गए। हाँ।
देखिए आप साफ़ तौर
हैं।
ये बहन है इधर आओ ना।
पर ये परिवार की खुशियाँ जो है आ, इधर आइए आप भी आ, ये परिवार की खुशियाँ आपको साफ़ तौर पर दिखाई दे रहा होगा कि घर में अगर कोई अफसर बन जाए और बिटिया रानी अफसर बन जाए तो वो कितनी बड़ी ये उपलब्धि होती है किसी के लिए वो देखिए और ये साफ़ तौर पर यहाँ वो चीज़ दिखाई दे रहा है और उनकी छोटी बहन है आप उनकी छोटी बहन है क्या
बीच वाली है।
बीच वाली
नाम
हाँ।
बहन
है? क्या नाम हुआ आपका?
Aditi Mehta BCom second year.
किस क्लास में पढ़ती हैं? अच्छा बीकॉम हो गया आपका। ये बताइए कि आपका स्कोप क्या है?
स्कोप तो मैनेजमेंट करना।
मैनेजमेंट। लेकिन दीदी को देखे हैं अफसर बनते तो क्या अब स्कोप में बदलाव भी होगा?
नहीं नहीं।
नहीं।
सबका अपना अपना
हम्म
और छोटी वाली है मीट के दिया कर
रुचि पढ़ाई में।
हम्म,
वो कर
ये कैसा लग रहा है? दीदी को देख रहे हैं इतने सारे लोग आ रहे हैं बातचीत कर रहे हैं पूरे घर भर में सबका फ़ोन आ रहा होगा तो ये कैसा लग रहा है?
अच्छा लग रहा।
तो ये सोचेंगे ना कि मेरे लिए भी फ़ोन इस तरीके से आए ऐसी सफलता हमें भी हाथ लगे।
हाँ।
तो यानी तीन तीन बेटी है।
हाँ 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 तीन।
तीन बेटी है और तीनों को इतनी अच्छी पढ़ाई दे रही है और उसी बेटे की तरह ही देख रही हैं आप।
हम्म हाँ।
अच्छा ये बताइए कि जिस तरीके से बिटिया रानी अफसर बनी है तो मन में ये मलाल भी है कि बेटा नहीं है?
हम्म। नहीं नहीं शुरू से नहीं।
नहीं कभी आज तक कभी नहीं बोली।
कभी नहीं इसके पापा का भी कभी नहीं कि बेटा नहीं है चाहे कुछ नहीं है पापा से कभी नहीं बोले हैं सास ससुर भी नहीं बोले कि हाँ ऐसी है
कोई भी दादा दादी कभी कोई कुछ नहीं कुछ नहीं मतलब
अच्छा।
कुछ नहीं बोले।
अच्छा अब कितना बदलाव होगा ज़िंदगी में बिटिया के अफसर बनने के बाद?
आगे तो बहुत हो जा अब ये लगता है कि बाहर वो निकले में चढ़ गए।
बहुत अभी हो गया। आसमान पर चढ़ गए।
मासी बोल रही है कि अभी लग रहा है कि आसमान पे चढ़ गए।
तो लग ही रहा है एकदम खुशी से का शब्द बोले बहुत अच्छा है।
हाँ।
पूरा मतलब कि घर इस घर में क्या पूरा खानदान पूरा परिवार का नाम रोशन कर दिए।
अरे संदरपुर मोहल्ले पूरा ऐसी हो गया हम्म
हाँ?
तो तो कह रहे हैं पूरा परिवार पूरा मोहल्ला पूरा खानदानी
संदरपुर में पूरा परिवार में।
कॉल ही आ रहा है।
का नाम रोशन कर दिए।
अच्छा इससे पहले कोई घर में और कोई अफसर बने थे?
नहीं नहीं कोई नहीं।
ये पहला है।
पहला है पहला ही ये है कोई नहीं।
लड़की में पहला।
कोई जॉब में कोई किसी खाली दादा इसके सिर्फ़ दादाजी है सचिवालय में।
नहीं दादाजी है दादाजी रिटायर
अच्छा।
हाँ रिटायर हो गए हैं वही बस।
मतलब सर और गवर्नमेंट जॉब में है ये पोस्ट ऑफिसर वाला पोस्ट नहीं है।
अदिति?
अच्छा मैम ऐसे अब कहीं चर्चाएँ होंगी तो आप लोग ज़िक्र करेंगे कि हमारे भी बिटिया रानी बहुत ज़्यादा हम लोग पे भी
अभी हाँ हाँ बहुत ज़िक्र ये
पहले से हो रहा है। रिज़ल्ट निकलने के पहले से हो रहा है।
हाँ हाँ।
इंटर में भी बिहार इंटर में भी टॉप सेकंड टॉपर थी बिहार की ना।
रिज़ल्ट निकलने के पहले से हो रहा है, इंटरव्यू देने से पहले से तो निकल जाएगा।
हाँ
अ, किस साल इंटर में टॉपर थी?
अरविंद में अठारह में।
अठारह अठारह में अठारह में हाँ।
यानी कि लगातार सफलता इनके कदमें चूमती रही है।
उसमें की या बनारस यूनिवर्सिटी में भी थी
बीएचयू में भी टॉपर थी बीएचयू
बी एच यू में भी थी टॉप में
टॉपर थी।
में भी टॉपर थी वहाँ भी वहाँ भी
वहाँ भी।
आप
वहाँ भी टॉपर थी।
टॉपर।
देखिए कि कितना उल्लास है इनके परिवार में, खुशी का माहौल है। अभी तक में कोई अफसर नहीं इनके घर में बना था और बिटिया रानी अफसर बन गई है, तो स्वाभाविक है चेहरे पे खुशी और अपने अपनी बातें रखते वो पीछे नहीं हट रही है, लगातार वही कई सारी बातें कर रही हैं। और साथ ही साथ ये जिस जो जिस तरीके का मौका है वो पूरे ख़ानदान भर के लिए बहुत बड़ी बहुत बड़ा अचीवमेंट है, मोहल्ले में भी है। और साथ ही साथ बिटिया को अफसर बनने के बाद जो है ये नहीं आ, ये तो हम आपको खिलाएंगे क्योंकि आप क्योंकि हर हर वो माँ को ये सीखने की ज़रूरत है और हर उस परिवार को कि बेटियों को आगे बढ़ाए। और ये उल्लास आ, मेरी तरफ से आ, इनको चूँकि
खाइए खाइए अभी।
वाकई बहुत ही ये नज़ारा देखने के बाद हमें भी बहुत खुशी मिलती है कि वैसे बेटियों को जो पीछे छोड़ते हैं, जिन्हें लगता है कि बेटियों को आगे नहीं बढ़ाना चाहिए, उनके लिए बहुत ज़्यादा इन इनके परिवार से सीख लेनी चाहिए। तीन बेटियां हैं, तीनों अच्छे पद पे, दो एक तो चली गई, दूसरे और तीसरे जो है जाने की तैयारी में है। अब माता जी के और और ये खुशी जो है छिपाए नहीं छिप रही है। तो इसी तरह की खबरों के साथ बने रहे kashish news के साथ। पटना से अंकिता सिंह की रिपोर्ट।